बच्चों, हम, अब हम नेक्स्ट एक समीकरण लेते हैं, हल कीजिए। ये क्वेश्चन है, लिखा है हल कीजिए, या पूरे पूरे शब्दों में भी दिया जा सकता है। प्रतिलोम त्रिकोणमिति समीकरण को हल कीजिए। ये क्वेश्चन है tan inverse of one minus x by one plus x is equal to half tan inverse x where x is greater than zero. ठीक है बच्चों, अब इसको हम हल करते हैं। तो इसको हल करने के हमारे पास दो ऑप्शन हैं। जब हम इसको हल करेंगे तो इसको हल करने के लिए ये देखिए क्वेश्चन है, मैं पहले नोट कर देता हूँ, दिया है या दिया गया समीकरण है tan inverse of one minus x by one plus x is equal to half tan inverse x. ठीक है बच्चों, अब हम इसको दो तरीके से हल कर सकते हैं, एक बीजी रूप से भी हल कर सकते हैं और एक उचित त्रिकोणमिति प्रतिस्थापन से भी हल कर सकते हैं। तो हम इसको दोनों विधि से हम सीखते हैं। तो पहले हम बीजी विधि से सीख लेते हैं। तो चलिए बच्चों, हम सबसे पहले क्या करते हैं, इस वन बाई टू के टू को हम पक्षांतर करते हैं, तो ये हो जाता है two tan inverse of one minus x by one plus x is equal to tan inverse x. अब बच्चों यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में two tan inverse of this, right hand side में टेन इनवर्स ऑफ दिस। तो हम हमारा पहला जो तरीका होता है कि दोनों पक्षों में समान प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन लाना ताकि उसको हटाया जा सके। तो यहाँ पर टू टेन इनवर्स है तो हम फार्मूला लगा देते हैं। तो हमारे पास फार्मूला है टू टेन इनवर्स एक्स, ये formula two tan inverse x is equal to tan inverse of two x upon one minus x square. इसमें हम अप्लाई करते हैं लेफ्ट हैंड साइड में। तो बच्चों ये हो जाता है tan inverse of two into one minus x by upon one minus इसका स्क्वायर।
Is equal to tan inverse x. अब आप देख रहे हैं दोनों पक्षों में समान आईटीएफ आ गया, इधर भी टेन इनवर्स इधर भी टेन इनवर्स, दोनों पक्षों का टेन ले लीजिए तो ये हट जाएगा। तो देर एम्प्लाइज लिख सकते हैं this equal this. अब इसको हम सरल करते हैं तो क्या हो जाएगा बच्चों, सरल करते हैं इसको तो ये हो जाएगा two into one minus x by one plus x और इसका नीचे वन प्लस एक्स का whole square minus one minus x का होल स्क्वायर और इसके बाई में आ गया वन प्लस एक्स का whole square is equal to tan inverse x. फिर हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो बाई में से वन प्लस एक्स और इसके बाई में से वन प्लस एक्स एक गुणनखंड कैंसिल हो गया और ये ऊपर चल देगा, तो इसका जो सरलतम रूप है two into one minus x into one plus x upon, इसको भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं, A square minus B square का फॉर्मूला लगाते हैं, A plus B into A minus B, A plus B into A minus B, इससे हम इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, is equal to tan inverse x. सरलतम रूप में लाते हैं इसको तो ऊपर हो गया two into one minus x square और नीचे इसमें ये कैंसिल हो गया one plus one two into इसमें ये कैंसिल हो गया और x plus x two x हो गया is equal to tan inverse x. ठीक है बच्चों, अब इसको हम हल करते हैं। यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिए बच्चों, यहाँ से टेन इनवर्स हट गया, ये सिर्फ x बचेगा ना, ये ध्यान रखेंगे। ये टेन इनवर्स एक्स में से दोनों तरफ टेन लिया तो टेन इनवर्स हट गया, केवल क्या बचा बच्चों x, तो इधर x, ये x। अब इसको हम और सरल करते हैं, ये टू कैंसिल हो गया, ये उधर गया two x square, one minus x square is equal to two x square, one is equal to three x square, minus x square उधर गया। अब हम थोड़ा और इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं, यहाँ ले लेते हैं तो x का square is equal to one by three ये आ गया, then x is equal to plus minus one by root three. अब x के दो जवाब आए बच्चों, plus one by root three और minus one by root three. ठीक है, तो चूंकि कंडीशन क्या दिया है, x is greater than zero, तो x is greater than zero दिया मतलब पॉजिटिव मान को लेना है, therefore x is equal to one by root three. इस प्रकार से ये हमारा अभीष्ट हल होगा।
यदि ये कंडीशन नहीं दिया होता तब क्या करते बच्चों? यदि ये कंडीशन नहीं दिया है तो हमको सेटिस्फाई करना होता, संतुष्ट कराना होता, चेक करना होता कि पॉजिटिव मान और निगेटिव मान दोनों धारण कर रहा है या केवल पॉजिटिव को धारण कर रहा है या केवल निगेटिव को धारण कर रहा है, ये हमको चेक करना होता है बच्चों। चूँकि कंडीशन दे दिया है x is greater than zero तो पॉजिटिव मान को ले लेना है, धनात्मक मान को ले लेंगे। इसको आप रखेंगे यहाँ पर वन बाई रूट थ्री को रखेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड भी पॉजिटिव आ रहा है और राइट हैंड साइड भी पॉजिटिव आ रहा है, दोनों पक्ष को संतुष्ट करता है। ठीक है, अतः ये अभिष्ट हल होगा। अब हम इसी को एक और मेथड से सीखते हैं बच्चों, उचित त्रिकोणमिति प्रतिस्थापन से। उसके बाद आपको तय करना है कि इसमें से कौन सा मेथड अच्छा लगा, उस मेथड को आपको अप्लाई करना है। जैसे बच्चों हम इसको त्रिकोणमिति प्रतिस्थापन करते हैं तो क्या प्रतिस्थापित करें, तो इसको देख करके आपको तय करना है क्या प्रतिस्थापित करें। जैसे हम x is equal to tan theta प्रतिस्थापित करते हैं, तो जब x equal to tan theta प्रतिस्थापित करेंगे तो इसका रूप क्या हो जाएगा बच्चों, देखिए x equal to tan, tan theta there implies theta is equal to tan inverse x, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम प्रतिस्थापित करते हैं, therefore tan inverse of one minus tan theta by one plus tan theta is equal to half, और ये टेन इनवर्स एक्स मतलब थीटा, तो ये हाफ थीटा, ये ध्यान दीजिएगा। अब ये हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ, यहाँ पर हम एक अरेंजमेंट करते हैं, वन टेन पैंतालीस अंश का मान है, वन is equal to लिखा जा सकता है tan pi by four minus of tan of theta by one plus, यहाँ पर हम अरेंज कर सकते हैं टेन थीटा को one into tan theta, then one means tan pi by four, then tan pi by four into tan theta, ये लिखा जा सकता है is equal to half theta. ऐसा अरेंज करने से क्या बन गया बच्चों, tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B, tan A minus B का फार्मूला हो गया। तो हम इसको लिख सकते हैं tan inverse of tan of pi by four minus theta is equal to half theta. ऐसा करने से हमें self adjusting property tan inverse of tan of this is equal to this, ये फार्मूला लग जाता है और ये रह जाता है pi by four minus theta is equal to half theta. तो यहाँ पर ध्यान रखना है बच्चों, आपने फार्मूला जो अप्लाई किया साइड में लिख दीजिए tan inverse of tan of x is equal to x.
ठीक है, तो हम ये अप्लाई किए। अब ये हो जाएगा माइनस थीटा को उधर ले जाइए, pi by four is equal to half theta plus theta, that is three theta by two. ठीक है बच्चों, अब इसको हम सरल कर लेते हैं। तो थीटा इज इक्वल टू क्या हो गया, theta is equal to three by two को इधर ट्रांसपोज कर दो, पक्षांतर कर दो, pi by four into two by three, तो ये कैंसिल कर दो, तो pi by six. Theta is equal to pi by six. Theta क्या है बच्चों, टेन इनवर्स एक्स, तो therefore tan inverse x is equal to pi by six. ठीक है, अब पाई बाई सिक्स किसका टेन है, या फिर इसको लिख सकते हो x is equal to tan pi by six और टेन पाई बाई सिक्स यानी वन बाई रूट थ्री। अतः हल हमें जो मिला x is equal to one by root three. तो यहाँ पर कोई दुविधा नहीं बच्चों, यहाँ पर केवल एक ही जवाब आया और जो इस शर्त का पालन कर रहा है, इसमें कोई दुविधा वाली बात नहीं है। जहाँ तक सवाल जब वर्ग समीकरण बनता है तब वहाँ पर दुविधा होता है कि दो जवाब आता है और दोनों में से कौन सा जवाब लें, तब हमें जो शर्त दिया गया है उसको ध्यान रखना होता है।